जॉन की सेकंड बिगस्ट फॉली है उनकी अक्टिंग अबिलिटीज अपरेंटली अक्टिंग अक्टिंग वाला, जॉन हास टोटल थर्टीन एक्सप्रेशन्स और इन एक्सप्रेशन्स में क्या डिफ्रेंस है? ये सिर्फ जॉन ही बता सकते हैं मगर अपनी बाद आक्टिंग से लोगों का ध्यान हटाने के लिए जॉन हास ब्रहम मास्त्र, और जब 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 ज़ॉन को लगता है कि कोई कहीं उनकी अक्टिंग को जज करने वाला है जॉन फ्लांस बॉरी और उनकी ऐसी किक बत पॉफॉर्मेंस दे कर लोग बटक, I mean बटक जाते हैं और किसी का ध्यान जॉन के प्राइविट अनलिमिटेड एक्स्प्रेशन की तरफ नहीं जाता और जब से जॉन को अपनी बट की इस सूपर पावर के बारे में पता चला, कहा जाता है कि उन्होंने अपनी बट का इंशॉरंस भी करवा लिया So, it's no if, no jut, only but for जॉन Everybody wondered why विशाल भारदवाज कास्टेड हिम फॉर साथ खूनमाफ मगर बाद में जॉन का रोल देकर सब समझ गई कि विशाल ने शायद जॉन के पत्थर जैसे एक्स्प्रेशनलस फेस को देख कर ही उनको इस मूवी में कास्ट किया होगा Because John played a rock star who is always stoned in the movie Though John got a little appreciation for his role in water मगर बाकी मूवीज में John की acting देकर लोगों को लगता है कि John के लिए चुलू भर वाटर is enough It looks like he's competing against Uday Chopra for a lifetime achievement award in worst actor category And looking at the limited number of films Uday has done We are sure John will be a hands down winner John, ifs and buts, आपको ज्यादा दिनों तक save नहीं कर पाएंगे अगर Bollywood में रहना है तो acting तो करनी ही पड़ेगी And that's why this limited acting range of yours has become Your Folly No. 2 on Our Countdown